मैं जब सातवीं में पढ़ता था, मेरे कोर्स में हैदर अली और टीपू सुल्तान थे, कोर्स की किताब में। क्योंकि अठारह या उन्नीस से पहले का जो इतिहास है, उसका आधार क्या, कसौटी क्या है? जो अंग्रेज़ से लड़ा, वो देशभक्त, जो अंग्रेज़ के साथ था, वो देशद्रोही। चूँकि टीपू सुल्तान अंग्रेज़ों से लड़ा, इसलिए वो देशभक्त। इस हरामजादे ने एक एक दिन में हज़ारों हिंदू कटवाए हैं मुसलमान बनाने के लिए। इसकी अपने सारे आदेश उपलब्ध हैं। अपने सेनापतियों को आदेश, वहाँ जाओ, वहाँ के मंदिर तोड़ो, वहाँ के काफिरों को मारो। मगर चूँकि अंग्रेज़ से लड़ा तो ये देशभक्त हो गया। मुझे कैंसर नहीं है तो इसका मतलब मैं स्वस्थ हूँ। स्वास्थ्य एक विधायक तत्व है। राष्ट्र किसका है, इसका इससे कोई सवाल नहीं है कि वो अंग्रेज़ से लड़ा या अंग्रेज़ से नहीं लड़ा। जैसे एक बहुत प्रतिष्ठित नेता, बड़ा बड़ा नाम, अटल बिहारी वाजपेयी, उनका सावरकर जी पर बहुत सुंदर भाषण है एक आधे घंटे का। उसमें एक टुकड़ा है जिसमें वो प्लासी की लड़ाई पर बोल रहे हैं। और बिल्कुल पूरे मूड में प्लासी की लड़ाई में जितने लोग युद्ध भूमि में लड़ रहे थे, उससे अधिक युद्ध भूमि के बाहर खड़े युद्ध का परिणाम सुनने की प्रतीक्षा कर रहे थे। राष्ट्र का भविष्य द्वाम पर था। Hold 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 horses. राष्ट्र का भविष्य? एक तरफ़ कौन है? ढाका का नवाब। दूसरी तरफ़ कौन है? अंग्रेज़ी फौज है। इसमें राष्ट्र कहाँ है? एक तरफ़ नया डकैत है, दूसरी तरफ़ पुराना डकैत है। ये राष्ट्र कहाँ से? आखिर राष्ट्रीयता की कोई परिभाषा होगी कि नहीं? 200 साल पहले जो हरामजादा आ गया, वो राष्ट्र का हिस्सा हो गया। मूल प्रश्न पर विचार करेंगे कि नहीं? अन्यथा होगा क्या कि एक फिराक गोरखपुरी का शेर है, सरजमीन हिंद पर अकवाम आलम के फिराक, यानी भारत की धरती पर विभिन्न जातियों के समूहों के अकवाम आलम, दुनिया भर की कौमों के फिराक, काफिले आते गए, हिंदुस्तान बनता गया। ये धर्मशाला है, चूचू का मुरब्बा है। आप राष्ट्र को अगर परिभाषित नहीं करते तो अराष्ट्रीय कहाँ से तय होंगे? दिल्ली में आज कोई आ जाए तो उसे ये लगेगा मुगलिया पीरियड चल रहा है। Akbar road, Shahjahan road, Tughlaq road, Firoz Shah road, Shahjahan, आपने भारत को क्या बना दिया है? मगर ये तब तक होता रहेगा। अटल जी गलत नहीं कह रहे, क्योंकि अटल जी ने जो कोर्स पढ़ा उस पर बात कर रहे हैं। हम जैसे लोगों ने थोड़ा सा आँखें खोल ली।
सीधे सीधे बंगाल की जो ये लड़ाई है, और ध्यान रहे, ये नवाब कौन था? जिसने रानी भवानी, जगत सेठ, अमीचंद सेठ, मीर जाफ़र के घर की औरतें उठवा ली थी। इस हरामजादे के खिलाफ हम खड़े होंगे कि नहीं? हमको अपना त्राता, अपना तारणहार अंग्रेज़ दिखाई दिया, हम उसके साथ खड़े हो गए। उसके बाद कलकत्ता जो छोटा सा गाँव रहा होगा, उसमें काली पूजा की सदियों बाद सार्वजनिक उपासना हुई, जिसमें डलहौजी खुद सम्मिलित हुआ। ये हम पर गौ मांस के टुकड़े फेंके जाते थे अगर हम जनेऊ पहन लेते थे। हमारे घर में अगर शंख की आवाज़ आती तो हमला हो जाता था। ये डॉक्यूमेंटेड है, लिखित है। तो हम ऐसी हर बात के विरोध में खड़े होंगे कि नहीं? सिर्फ़ इसलिए कि 200 साल से ढाका में नवाबी चल रही है तो वो राष्ट्र का हिस्सा हो गया। ये राष्ट्र क्या है, धर्म क्या है, इसका पूरा एक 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 फ्रेम बनाए बगैर ये बात नहीं बनने वाली। उस फ्रेम को जब बनाएँगे तो आप पाएँगे कि टीपू सुल्तान तो इसमें राक्षस ठहरता है, हैदर अली चांडाल बनता है। इनको बाहर करना पड़ेगा। नहीं बनाएँगे और कसौटी ये होगी जो अंग्रेज़ से लड़ा। तो भैया अंग्रेज़ के खिलाफ जिसने नकली नोट छापे उन्नीस सौ बयालीस में, वो भी वो भी देशभक्त हो जाएगा। किसी की लोग बीवी लेके भाग गया, वो भी देशभक्त हो जाएगा, क्योंकि उसने अंग्रेज़ का कानून तोड़ा। तो अंग्रेज़ के कानून तोड़ने से बात नहीं बनती। इसके नियम तो बनाने पड़ेंगे। ये एक बड़ी समस्या है जो इस देश में अभी तक और राष्ट्रवादी दल भी जिम्मेदार हैं, उन्होंने भी इस पर काम नहीं किया है। बिल्कुल स्पष्ट कि राष्ट्र मेरा है, मैं हूँ उसका उत्तराधिकारी। आपको ध्यान होगा, आपका थोड़ा समय और ले रहा हूँ। खुशवंत सिंह ने एक आर्टिकल लिखा था कि जाटों और गुजरों के बारे में उसने कहा कि इन्होंने मुगलों को भी तंग किया था, ये दुष्ट जातियाँ हैं। मैंने तभी प्रश्न पूछा था कि जाट मुगलों का के बाप का है हिंदुस्तान? ये धरती बेसिकली जाटों, गुजरों, राजपूतों, आप मेरी है। मुगल तो इन्फिल्ट्रेटर्स हैं, आक्रमणकारी हैं। इनसे अपनी धरती छीनना हमारा दायित्व है। अठारह में जो एक बड़ी प्रसिद्ध किताब है, विलियम डेलरिम्पल की, the last Mughal,
anarchy? अच्छा लास्ट मुगल जी।
उसमें इसका उल्लेख है। अंग्रेज़ों ने जब कुटाई करी तो सब भागे मुगल निकल निकल के। तो जाटों ने मुगल औरतें ले ली और उनको अपने घर में डाल लिया। और दो दिन, चार दिन बाद की भैंस दू, गोबर उठा, मुगल शहजादी को इसमें लगाया। तो जाटों की धरती है ये।
मुगलों की धरती नहीं है। उन्होंने जो हमारे साथ किया था उसका जवाब देंगे हम। जब हमारे बस का होगा तब देंगे। तो बिल्कुल स्पष्ट बात है। तो ये जो राष्ट्रवादी दल है, उनको भी समझना चाहिए ये धरती किसकी है। प्रशांत इस धरती के उत्तराधिकारी हैं, सौम्य इस धरती के उत्तराधिकारी हैं, विनय कृष्ण इस धरती के उत्तराधिकारी है, और इनका जिसने भी रुआया दुखाया, जब मौका निकलेगा इसको काट डालेंगे, छोड़ेंगे नहीं। यही इस राष्ट्र के जिजीविषा का, इस राष्ट्र के विकसित होने का, इस राष्ट्र के तेजस्वी होने का पथ है, मार्ग है।
तुफैल जी।